आज हम आपको बनारस कविता सुनवा रहे हैं और इसे लिखा है केदारनाथ सिंगनेया इस शहर में वसंत अचानक आता है और जब आता है तो मैंने देखा है लहरतारा या मंडवाडी की तरफ से उठता है धूल का एक भवंडर और इस महान पुराने शहर की जीव किरकिराने लगती है जो है वह सुख बुगाता है जो नहीं है वह फेकने लगता है पच्खियां आदमी दशाश शुमेद पर जाता है और पाता है कि घाट का आखरी पत्थर कुछ और मुलायम हो गया है सीडियों पर बैठे बंदरों की आखों में एक अजीब सी नमी है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है भिकारियों के कटोरों का निचाट खाली बन तुमने कभी देखा है, खाली कटोरों में वसंत का उतरना, यह शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता है और खाली होता है यह शहर, इसी तरह रोज रोज एक अनंत शब, ले जाते हैं कंधे, अंधेरी गली से, चमकती हुई गंगा की तरफ इस शहर में धूल धीरे-धीरे उड़ती है, धीरे-धीरे चलते हैं लोग, धीरे-धीरे बजते हैं घंटे, शाम धीरे-धीरे होती है, यह धीरे-धीरे होना, धीरे-धीरे होने की सामुहिक लए, दड़ता से बांदे है समुचे शहर को इस तरह कि कुछ भी गिरता नहीं है कि हिलता नहीं है कुछ भी कि जो चीज जहां थी वहीं पर रखी है कि गंगा वहीं है कि वहीं पर बंधी है नाव कि वहीं पर रखी है तुलसिदास की खणाओं सैकडों बरस से कभी सैसांज बिना किसी सूचना के घुस जाओ इस शेहर में कभी आरती के आलोक में इसे अचानक देखो अद्बुत है इसकी बनावट यह आधा जल में है आधा मंत्र में आधा फूल में है आधा शव में आधा नींद में है आधा शंक में अगर ध्यान से देखो तो यह आदा है और आदा नहीं भी है जो है वै खड़ा है बिना किसी स्तंब के जो नहीं है उसे थामे है राख और रोशनी के उचे उचे स्तंब आग के स्तंब और पानी के स्तंब धुएं के खुश्बू के आदमी के उठे हुए हातों के स्तंब किसी अलक्षित सूर्य को देता हुआ अर्ग शताबदियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा है या शहर अपनी दूसरी टांग से बिलकुल बेखबर